तीमित्यूस के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री दूसरा अध्याएं अब मैं सबसे पहले यह उपदेश देता हूँ कि बिंती और प्रार्थना और निवेदन और धन्यवाद सब मनुश्यों के लिए किये जाएं। राजाओं और सब उचे पदवालों के निमित इसलिए कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ती और गंभीरता से जीवन बिताएं। यह हमारे उधार करता परमेश्वर को अच्छा लगता और भाता भी है। वे यह चाहता है कि सब मनुश्यों का उधारो और वे सत्य को भलिभाती पहचान लें। क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुश्यों के बीच में भी एक ही बिच्वई है अरथात मसी इश्यू जो मनुश्य है जिसने अपने आपको सब के छुटकारे के दे दिया ताकि उसकी गवाही ठीक समयों पर दी जाए। मैं सच कहता हूँ, जूट नहीं बोलता कि मैं इसी उद्देश से प्रचारक और प्रेरित और अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का उपदेशक ठेराया गया। सो मैं चाहता हूँ कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवात के पवित्र हाथों को उठाकर प्रात्ना किया करें, वैसे ही स्त्रियां भी संकोच और सयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आपको सवारे, न कि बाल गूथने और सोने और मोतियों और भहमूल से पर भले कामों से, क्योंकि परमेश्वर की भक्ती ग्रहन करने वाली स्त्रियों को यही उचित भी है, और स्त्री को चुपचाप पूरी आधिंता से सीखना चाहिए, और मैं कहता हूँ कि स्त्री न उपदेश करे और न पुरुष पर आग्या चलाए, परंतु चुपचा प्रहे, क्योंकि आदम पहले उसके बाद हवव बनाई गई, और आदम भेकाया न गया, पर स्त्री भेकाने में आकर अपराधनी हुई, तो भी बच्चे जन्ने के द्वारा उध्धार पाईगी, यदि वे सैयम सहित, विश्वास, प्रेम और पवित्रता में स्तिर रहें। झाल सेवें बनाई तेक क defense ररेम के वी बच्चे, यदिन के दितने करते हैं पहित, तो झाल सकतव हैं title ऑवास, प्रेम खराण हाभी, वे स्त्री भेकास